रूस की नेटो को बहुत बड़ी चुनोती सामने आई है नेटो से युद्ध के लिए हम तयार हैं कह रहा है रूस तो क्या ये सिर्फ धंकियां हैं? क्या ये सिर्फ पॉस्चरिंग है? रूस के विदेश मंत्री सरगेई लावरोव ने बयान दिया है नेटो चीफ के बयान पर रूस का पलटवार नेटो को युकरेन में युद्ध लड़ने तीजे हम नेटो के साथ सीधी टकर होने पर नेटो के साथ युद्ध लड़ने के लिए तयार हैं हम पूरी तरह से तयार हैं ये कहना है रूस के रक्षा विदेश मंत्री सरगेई लावरोव का इसके बालावा अगली बड़ी खबर आपको बताते हैं कि रूस वर्सिस नेटो यही सबसे बड़ी चिंता है सबकी रूस वर्सिस नेटो क्या ये युद्ध शुरू होगा आईए इससे जुड़ी भी तमाम जानकारी आपको देते हैं कि क्या संकेत बिल रहे हैं जेमस स्टॉल्टनबर्ग जो नेटो चीफ हैं उन्होंने बयान दिया है इसके लावा सरगेई लावरोव जो विदेश मंत्री हैं रूस के उन्होंने बयान दिया है शान्ती का मतलब युद्ध रोकना नहीं है ये कहा गया है नेटो युद्ध जारी रखना चाहता है ये लावरोव ने बयान दिया है उन्होंने कहा है कि नेटो चाहता है कि ये चलता रहे रूस के मताबिक समझोता नहीं होगा ये स्टॉल्टनबर्ग ने बयान दिया है इसके अलावा नेटो से युद्ध के लिए तयार है रूसी सेना ये बयान लावरॉव की तरफ से दिया गया रूसी हमले में कई रिहाईशी बिल्डिंग पूरी तरह से तबाह हो गई रूस का खेरसोन पर लगाता ड्रोन और मिसाइल से हमला जारी है एक और बड़ी खबर आपको बताएं सामने आई है रूसी ड्रोन अटाक की तस्वीर भी लैंसर ड्रोन से रूस ने बड़ा हमला किया है युक्रेणी टांक पर ड्रोन से अटाक किया गया सुिसाइड ड्रोन हमले में युक्रेणी टांक पूरी तरह से नश्ट हो गया एक और बड़ी खबर आपको बता दें, उक्रेन के काउंटर ओफेंसिव को जटका लगा है स्वातोवा में उक्रेनी फॉस पर हमला हुआ है किस तरह से हमला हुआ देखिए, आगे बढ़ रहे हैं, उक्रेनी सेनिको पर अटाक किया गया ड्रोन हमले में युकरियनी फॉर्स को ये बड़ा नुकसान हुआ है स्वातोवा में युकरियनी फॉर्स पर ये बड़ा हमला किया गए देके किस तरह से ये हमले किये जा रहे हैं अलग-लग तस्वीरे जो आपको दिखाती हैं लेकिन युद्ध की जो ground situation है उसे आप किस तरह से आखते हैं कहां तक ये जाएगा अभी कैसा लग रहा है कि रूस ने अपनी position को secure कर लिया है consolidate कर लिया है और अब वो वहां से लगातार युक्रेण पर और हमले कर रहा है बात बिलकुल साफ है रश्या ने जो इलाख में कबजा किया है वह अपनी defenses मदबूत बना ली है three-tier defenses है उनकी और उस पर युक्रेण हमला counter attack करने की कोशिश कर रहा है कभी 100 बढ़ता है कभी 200 बढ़ता है लेकिन casualties लगातार युक्रेण के उपर हो रही है युक्रेण की जो facilities है और डिस्ट्रॉय हो रही है और जहां तक रश्या की strategy के सवाल है रश्या अपने selected targets पर continuously destruction कर रहा है air power से drones के जरिये, artillery के जरिये और missile के जरिये तो अगर आप देखें तो एक तरफ युक्रेण ground पे जाके सब हत्यार मिलाकर अपने इलाका जो खोच चुका है उसको कबजा करने की कोश्चे करता है लेकिन success बहुत limited है रश्या अपने इलादों में पक्का है जहां उसको destruction करनी है वो destruction करता चला जा रहा है यानि अभी upper hand rose के पास मौजूद है इस युद्ध में आपसे जाना चाहूंगे कि क्या आपको लग रहा है कि यह कहां तक खिचेगा यह जो counter offensive है क्या इसी तरह से जारी रहने वाला है सर छोटा जवाब रखेगा क्योंकि समय खत्म हो रहा है देखें यह tactical reason मुझे नजर आता है क्योंकि अगर Ukraine थोड़ा lie low करता है मार खाता है तो वह ऐसे निखा रहा है क्योंकि वेस्ट के पास भी काउंटर करने की ताकत तो है बहुर इस टाइम यूटिलाइजनी कर रहा आने वाले समय में जैसे मैं कह रहा था कि समर्भ काफी बाकी है समर्द की पीक आई है और दो दिखा इसके अंदर चक्का उल्टा घुम सकता है वो घुमा सकते हैं